स्टार्ट करें। एक बार जल्दी से बताइए कौन कौन बच्चा आ गया। चलिए ठीक है, मैं एक बार ये शेयर कर देती हूँ, आप सब भी शेयर कर देना क्लास को। ओके एवरीवन, चलिए ओके एवरीवन, सो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 71 से बेसिकली हमें ये करने थे। ओके एवरीवन, सो क्वेश्चन कहता है कि फर्स्ट जो क्वेश्चन हमारा है, जोहार जोहार शिवरतन, गुड आफ्टरनून सुल्ताना। चलो आप लोग भी मेरे साथ साथ आंसर करते हुए चलना। रेडी? ओके चलिए, सो क्वेश्चन नंबर 71 कहता है कि आर्य महिला समाज की स्थापना किसने की थी? तो आर्य महिला समाज की स्थापना पंडिता रमाबाई ने की थी, आप सभी को पता होगा। आर्य महिला समाज Pandita Ramabai is a very very important. फिर 72 क्वेश्चन कहता है कि जो ये क्वेश्चन है, एम के गांधी को सदाग्रह यानी सत्याग्रह शब्द का सुझाव किसके द्वारा दिया गया था? ये जो सत्याग्रह जो ये वर्ड है इसको एम के गांधी, मतलब एम के गांधी को किसने सजेस्ट किया था कि ये करो, तो ये सबसे बेस्ट रहेगा। तो ये बेसिकली अगर हम देखें जो हमारा क्वेश्चन है इसका क्या राइट आंसर कस्तूरबा गांधी होगा, मगनलाल गांधी, वालजी गोविंद गोविंद जी देसाई, हरीलाल गांधी, क्या होगा राइट आंसर? ओके एवरीवन, तो हम लोग अगर हम बात करें जैसे ये जो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका मगनलाल गांधी। अब ये है कौन मगनलाल गांधी, है ना, बच्चों के मन में आ रहा होगा मैम ये है कौन मगनलाल गांधी। तो मगनलाल खुशाल चंद्र गांधी इनका पूरा नाम रहा और इनका टाइम पीरियड रहा था 1883 से 1928 तक। महात्मा गांधी के अनुयायी थे। वह गांधा गांधी जी के चाचा के पोते थे, समझ रहे हो, गांधी जी के जो चाचा थे उनके पोते थे मगनलाल गांधी। और 23 अप्रैल 1928 में पटना में टाइफाइड से इनकी मृत्यु हो गई थी।
ओके, तो ये ध्यान रखना, आई होप आपको समझ में आया होगा। तो यही बेसिकली सजेस्ट करते हैं कि हाँ भाई सत्याग्रह किया जाना चाहिए। Who has written the Indian War of Independence? तो इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बुक है और ये बुक हो जाती है 1909 की और इसके अंदर है 1857 का रिवॉल्ट। तो ये बुक हो जाती है वी डी सावरकर की। विनायक दामोदर सावरकर ने बेसिकली इस बुक को लिखा था, तो ये याद रखना। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? विनायक दामोदर सावरकर। क्वेश्चन नंबर 74 जो है हमारा ये कहता है कि who said constitutional morality must be held higher than public morality. किसने कहा संवैधानिक नैतिकता को सार्वजनिक नैतिकता के ऊपर रखा जाना चाहिए? तो संवैधानिक नैतिकता को बेसिकली सार्वजनिक नैतिकता के ऊपर रखने की बात जो की थी वो की थी हमारे अंबेडकर। किसने की थी? अंबेडकर। तो अंबेडकर आपको बताइए मूक नायक के, मूक नायक लिखा था ना इन्होंने। फिर यहाँ पे है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की मैच करना है। थ्योरी ऑफ फॉर्म्स किसका होगा? प्लेटो का। विदरिंग अवे ऑफ स्टेट किसका हो जाएगा? मार्क्स का। नेगेटिव लिबर्टी बर्लिन का। नेचुरल एजुकेशन रूसो का। ठीक है, तो यहाँ पर right answer is option number A. तो 75 का आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। ओके एवरीवन, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन 76 पर हम बात कर लेते हैं। जो 76 का क्वेश्चन है, क्वेश्चन कहता है कि जो टेरिटरी ऑफ इंडिया है वो क्या-क्या कंप्राइज करेगी। तो टेरिटरीज ऑफ स्टेट को कंप्राइज करेगी क्या? यूनियन टेरिटरीज जो specify in first schedule, other territories जो भी हम एक्वायर करते हैं, territory, territorial water is at distance of 13 nautical miles appropriate baseline. तो यहाँ पर आप देखो जो राइट आंसर होगा इसका वो हो जाएगा हमारा, देखो यहाँ पे जो है ना territories of state, union territories जो हम एक्वायर करेंगे वो, और टेरिटोरियल वाटर जो डिस्टेंस है, है ना, तो यहाँ पे बिल्कुल ट्वेल्व, ट्वेल्व नॉटिकल मील्स का होगा, ना कि 13 का, तो इसीलिए ये रॉन्ग है। आंसर जो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। ओके एवरीवन, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि जो हमारे प्रेसिडेंट हैं इंडिया के shall be elected by member of an electoral college, तो कंसिस्टिंग ऑफ, तो वो किन किन को कंसिस्ट करता है? जब हम प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को चुनते हैं, जब हम राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं बच्चों, तो कौन कौन उसमें आता है? सभी बच्चों को very very good afternoon, Premraj good afternoon, काफी दिनों बाद, Shobhi very good afternoon, good afternoon Nupa. आज सब बच्चे जो भी बच्चे हैं ना प्लस वाले टाइम से क्लास में आ जाना, ठीक है, सब बच्चे टाइम से क्लास में आ जाना, 5 बजे क्लास है आप लोगों की। तो ये ध्यान रखना, जो ऑल मेंबर्स जो होंगे बोथ हाउस ऑफ पार्लियामेंट, हमें पता है कि नॉमिनेटेड नहीं आते, इलेक्टेड मेंबर्स आते हैं, है ना, elected members of both house of parliament, तो इलेक्टेड आएंगे ना कि ये आएंगे। तो ए वाला तो कट कर दो, ए कट कर दिया हमने। अब हमें पता है भैया ए तो होगा ही नहीं। Elected member of both house of parliament, yes. All member of legislative assembly of state, no, only elected member of legislative assembly of states, because हम, हम देखते हैं यहाँ पे भी कुछ नॉमिनेटेड होते हैं ना, तो इसी वजह से राइट आंसर जो हो जाएगा आपका वो क्या होगा, answer is B and D, है ना, आंसर बी एंड डी। और केंद्र शासित में दिल्ली और पौंडुचेरी के आएंगे हमारे प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, राइट, नाइस। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देखो, थोड़ा छोटा कर लेते हैं। अब यहाँ पे आर्टिकल्स हैं भाई, आर्टिकल्स और प्रोविजंस। तो सबसे पहले आर्टिकल 123, 123, 123, हमें एक गाना पता है ना, क्या गाना है, चलो गाना गाते हैं। 1 2 3 1 2 3, दुनिया में आना फ्री और दुनिया से जाना फ्री, है ना। तो हमें पता है कि अगर अध्यादेश जारी करने की पावर राष्ट्रपति के पास 1 2 3 से है, तो राज्यपाल की किस पे, किस, कौन से आर्टिकल से होगी? देखो मैं बनाना सिखाती हूँ कैसे होगी। तो देखो जो 1 और 2 है ना, ये आप और ये आपका दोस्त है, बहुत बातें करते हो आप लोग क्लास में, मैम ने देखा, ठीक है, तो क्या किया, आप दोनों की सीट चेंज करवा दी, ठीक है। उन्होंने कहा कि 2 यहाँ बैठेगा, 1 यहाँ बैठेगा। अब 3 जो था वो बिल्कुल चुपचाप बच्चा, बहुत शैतान, बिल्कुल बिल्कुल शैतान का बिल्कुल अपोजिट है ना, बहुत ही अच्छा बच्चा था ये 3, तो इसको यहीं बिठा दिया। तो यहाँ पे ये गवर्नर का, गवर्नर राज्यपाल जो अध्यादेश जारी कर सकते हैं, ऑर्डिनेंस पावर जो राज्यपाल की गवर्नर की हो जाएगी, तो वो कौन सी हो जाएगी, 2 1 3, है ना। तो अध्यादेश ordinance power by, ordinance power of president article 123 and governor ordinance power 2 1 3, right. तो यहाँ पे 123 का क्या होगा, ऑर्डिनेंस बाय प्रेसिडेंट, है ना। अब हमें पता चल गया कि भाई 123 का यानी कि ए का क्या होगा, 4 होगा। ऐसे देख लो, देखो एक से हो रहा है, हो रहा है क्या, वैसे देखो इसमें हो रहा है, ये इजी पेपर है बच्चों, लेकिन हमेशा बाकी आपके एग्जाम्स में नहीं होगा, तो बिल्कुल भी ऐसा मत सोचना कि हाँ इस पेपर में हो रहा है दूसरे पेपर में भी हमें एक ऑप्शन से इनफ हो जाएगा, नहीं, नहीं होता, बहुत मतलब टफ देते हैं। मतलब ऐसा भी क्वेश्चन पेपर मैं आपको दिखाऊंगी कि तीन तीन आपको, अ, पता होने चाहिए, तब बेसिकली आप उस पेपर को, उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे, मैच द फॉलोइंग को, ऐसा भी होता है। अब 124 में क्या हो जाएगा, सुप्रीम कोर्ट, है ना, हमारे यहाँ इंटीग्रेटेड जुडिशरी सिस्टम है, एकीकृत न्यायपालिका है। 141 में क्या आएगा, law declared by Supreme Court to be binding on all the courts, तो भाई सब कोर्ट्स पर बाइंडिंग हो गए। और 352 में क्या है, इमरजेंसी प्रोविजन, 352 356 और 360। अगर हम बात करें तो इस 352 में क्या आ जाता है? 352 में नेशनल इमरजेंसी आती है, 356 में स्टेट इमरजेंसी आती है और 360 में फाइनेंशियल इमरजेंसी आती है ना। तो स्टेट इमरजेंसी को हम क्या बोलते हैं? प्रेसिडेंशियल रूल भी बोलते हैं। जो सबसे पहले कहाँ लगा था प्रेसिडेंशियल रूल? राष्ट्रपति शासन सबसे पहले कहाँ लागू हुआ था? पंजाब में हुआ था। कहां पर हुआ था? पंजाब में, राइट। तो ये ध्यान रखना, वेरी गुड एवरीवन। तो आंसर जो हो जाएगा वो आपका option number A is the correct answer, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे ए हो जाना चाहिए। सो हो गया 78 क्वेश्चन, 79 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 79 ध्यान से देखो, अगर आपको इसका आंसर पता लगता है फटाफट से बताओ, जल्दी से बताएंगे इसका आंसर क्या होना चाहिए। बहुत बढ़िया सुल्ताना, वेरी गुड। हाँ शोभी, जैमिनी ओ 72 पार्डन का है ना, हाँ 72 पार्डन का है। पार्डन पावर जो बेसिकली हमारे प्रेसिडेंट के पास होती है, क्षमादान की शक्ति। इसका आंसर देखो क्या होना चाहिए। चलो ये क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले दे रखा है कि भैया स्टेट है और यहाँ दिए हुए हैं कि वो बने कब, ठीक है, उनका स्टेब्लिश कब हुआ। तो आप सभी को पता ही है गोवा जो है, गोवा गोवा 1987 में इसको फुल स्टेट बनाया है, ये बना था, फुल स्टेट बना था गोवा, क्योंकि ये 1961 के टाइम पे आपको पता है इसको हमने एक्वायर कर लिया था, मतलब हमने पुर्तगाल से इसको आजाद करा दिया था। तो यहाँ पे हम जानते हैं कि मणिपुर कब हुआ है, 1972 में, हरियाणा कब हुआ है 1966 में, सिक्किम कब हुआ है 1975 में। So answer is option number C is the correct answer. बच्चों देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे आपका पीजीटी का एग्जाम हो, चाहे आपका असिस्टेंट प्रोफेसर का भी अपकमिंग एग्जाम हो, या आप नेट जेआरएफ के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, या फिर आप सेट के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, आप इस टॉपिक को कभी भी मत छोड़ के जाना। एक ये टॉपिक है और एक पॉलिटिकल पार्टीज का टॉपिक है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है पेपर में, समझ रहे हो। जो ये ईयर ऑफ एस्टेब्लिशमेंट है ना, हम लोग जो ये स्टेट कब कब बने, इनको जरूर आपको करना है। क्वेश्चन नंबर 80 देखो, मैच द फॉलोइंग। सो यहाँ पे एक्सटेंशियलिज्म किसका है? जीन पॉल सार्त्रे का। किसका है अस्तित्ववाद? अस्तित्ववादी थिंकर कौन हो जाएंगे? अस्तित्ववादी थिंकर, गुड आफ्टरनून एस्पिरेंट, अस्तित्ववादी थिंकर जो हो जाएंगे उनका नाम है जीन पॉल सार्त्रे। अनार्किज्म, अराजकतावाद किसका हो जाएगा बच्चों?
किसका होगा? बुकानिन, है ना। कम्युनिटेरियन थिंकर, समुदायवादी कौन है? Michael Sandel, Charles Taylor, Michael Walzer, जिन्होंने कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी का कॉन्सेप्ट दिया था। अच्छा, पॉजिटिविज्म, पॉजिटिविज्म क्या कहता है? आज मैं बच्चों को पॉजिटिविज्म ही पढ़ाने वाली हूँ। आज मैं आप लोगों को पॉजिटिविज्म, बिहेवियरिज्म, पोस्ट बिहेवियरिज्म पढ़ाऊंगी। तो यहाँ पे आप ये पढ़ोगे कि पॉजिटिविज्म वाला मानता है कि साइंटिफिक जो चीजें होती है ना वही वैलिड होती है, वो मतलब फैक्ट पर जोर देता है। उसने वैल्यू को पूरी तरह से खराब कर दिया, वैल्यू मतलब उसने ना वैल्यू पर ज्यादा जोर ही नहीं दिया। ये पॉजिटिविज्म वाले जो लोग हैं ना, ये मेनली किस पर जोर देते हैं? फैक्ट पर, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। तो आंसर क्या हो जाएगा? ए का हो जाएगा थर्ड, ए का थर्ड, देखो ए का थर्ड तो भाई तीन में दिया हुआ है, यानी एक ऑप्शन हटा दो। अनार्किज्म बुकानन, तो बी का हो गया फर्स्ट, ठीक है, सी का हो गया सेकेंड एंड डी का हो गया फोर, यानी answer is option number D, है ना। चलो 81 पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 81। थोड़ा ध्यान से क्वेश्चन देखना, थोड़ा ना इसका प्रिंटिंग सही नहीं है, जो ये पेपर है आपका इसका थोड़ा सा प्रिंट ठीक नहीं है, ये किसी बच्चे ने स्कैन किया है ना तो वो ठीक से नहीं हो पाया है इसी वजह से। क्वेश्चन नंबर 81 कहता है कि व्हेन द पंचायत, ठीक है, extension to schedule area act known as PESA, तो enacted enable in the schedule area, तो ये इनेक्ट कब हुआ था? तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है भाई हमारा ये, ठीक है, कब इनेक्ट हुआ था? पैसा कब का है बताओ, कब का है? Panchayat extension to schedule area जो पैसा है, ठीक है, वो है 1996 का, है ना, 1996 का हो जाएगा, तो ये ध्यान रखना। अच्छा, सीबी मैकपर्सन जो को जो करेक्टराइज किया जाता है, उनका जो इंडिविजुअलिज्म है वो किस पर है भाई? सीबी मैकपर्सन, अगर सीबी मैकपर्सन का नाम आ रहा है और बुक याद ना आए कि रियल वर्ल्ड ऑफ डेमोक्रेसी इनकी बुक है और इनका कॉन्सेप्ट है पॉजिटिव इंडिविजुअलिज्म, तो आपका सीबी मैकपर्सन को जानना ही बेकार हो जाता है। आपको ये दो चीजें बहुत अच्छे से याद रखनी है, कौन कौन सी? The real world of democracy CB Macpherson की मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, और पॉजिटिव इंडिविजुअलिज्म जिसमें वो बोलते हैं कि व्यक्ति जो होता है वो अपने क्षमताओं का, अपने शरीर का मालिक होता है, ठीक है। तो ये पॉजिटिव इंडिविजुअलिज्म का कॉन्सेप्ट हमारे सीबी मैकपर्सन ने दिया था। अब देखो यहाँ पर बात आ जाती है इलाइट थ्योरी की, ठीक है, इलीट भी बोलते हैं बहुत सारे। तो ये देखो जो पावर इलाइट का कॉन्सेप्ट है ये किसने दिया? पावर इलाइट का कॉन्सेप्ट सबसे पहले इसको इजी से करने की कोशिश करो। पॉलीआर्की पता है ना, डेमोक्रेसी पर बोलते हैं रॉबर्ट डेहल, पॉलीआर्की है ना, बहुतंत्रीय बोलते हैं। तो डी का हो जाएगा थर्ड, तो डी का थर्ड ये रहा, डी का थर्ड। पावर इलाइट किसका हो जाएगा? सी राइट मिल का, आयरन लॉ ऑफ ऑलिगार्की।
अल्पतंत्र का लोह नियम सी राइट मिल ने दिया था? नहीं, ये दिया था रॉबर्ट मिशेल ने, है ना, ये रॉबर्ट मिशेल ने दिया था। पावर इलाइट का कॉन्सेप्ट दिया था सी राइट मिल ने, जो कि अमेरिकन एक इलाइट थिंकर हैं, अमेरिका के हैं, यूएसए के हैं। फिर बात आती है ग्रुप थ्योरी की, तो ग्रुप थ्योरी पे बोलते हैं बैंटले, बैंटले ग्रुप थ्योरी पे बोलते हैं, मोस्का इलाइट थ्योरी पे बोलते हैं, ठीक है। तो ये याद रखना, तो ये हो जाता है आपका। अच्छा, इसके अलावा जो पैरेटो है, पैरेटो, पैरेटो किस पे बोलते हैं? पैरेटो का कॉन्सेप्ट कौन सा हो जाएगा? Circulation of elite, circulation, the circulation of elite पे बोलते हैं पैरेटो। अच्छा, थ्योरी ऑफ मासेस किसने दिया था? थ्योरी ऑफ मासेस, तो थ्योरी ऑफ मासेस दिया था हमारे गैसेट ने, है ना, ऑर्टेगा गैसेट, नाम याद है आप लोगों को, ऑर्टेगा गैसेट। तो ये हो जाते हैं ऑर्टेगा गैसेट। बहुत बढ़िया, very good. The process of government, very good aspirant, तो वो किसका है? बेंटले का हो जाता है, और मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, वेरी गुड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। अब ये भी क्या हमसे बोल रहा है कि मैच करिए। अब हमें पता है कि डेलिबरेटिव डेमोक्रेसी इस बार हमसे पूछ ली गई, पूछी गई ना, पार्टिसिपेटरी डेलिबरेटिव से क्वेश्चन आया था, आप लोगों को पता है JRF, NET JRF के एग्जाम में। तो डेलिबरेटिव डेमोक्रेसी को दे, देने वाले जर्गन हैबरमास, एमी गुटमैन, बिल्कुल सही नाम दिया हुआ है यहाँ पे। डायरेक्ट डेमोक्रेसी को किसने दिया था? जे जे रूसो ने, क्योंकि हमें पता है ये पॉपुलर सोवरेनिटी पे बात करते हैं, करते हैं, यानी ए का होगा सेकंड, है ना, बी का होगा। रेडिकल डेमोक्रेसी किसने दिया है? चार्ल्स मॉफे एंड लेक्ल्यू ने। Cosmopolitan democracy David Held. Cosmopolitan का मतलब समझते हो? कॉस्मोपॉलिटन डेमोक्रेसी यानी कि ग्लोबल लेवल पे जब डेमोक्रेसी के को हर जगह फैलाने की, स्प्रेड करने की बात हो रही है, तो वो डेविड हेल्ड वाली डेमोक्रेसी हो गई। तो यहाँ पे आंसर क्या होना चाहिए? एक से हो रहा है, option A is the right answer, है ना। चलो ये वाला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 85, आप लोगों के भी देख रही हूं मैं साथ साथ, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है। आप लोग जैसे इसमें मैसेज में बताते हो ना अपना अपना आंसर, मैम 84 का मैम ए होगा, ठीक है, प्रेमराज बोल रहा है गैसेट होंगे, बिल्कुल वेरी गुड, डेविड हेल्ड। तो आप लोग इसमें अपने अपने अकॉर्डिंग चीजों को बताते चलो, जैसे जो भी चीजें आपको याद आए ना, जैसे आपने एक थिंकर का नाम देखा और आपको तुरंत उससे याद आया कि ये, तो आप जरूर उसको लिखो, चाहे शॉर्ट फॉर्म में लिख दो लेकिन लिखो। इससे क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा रिवाइज करने पे, यहाँ पे जो बच्चे चैट बॉक्स देखते हैं, क्योंकि मैक्सिमम सभी देखते हैं चैट बॉक्स, सब देखते हैं ना, क्लास चल रही है, लाइव क्लास चल रही है मीनाक्षी मैम की, और सब चैट बॉक्स देख रहे हैं, तो सबको मेनली क्या होता है, एक बार एक बच्चा जरूर पढ़ेगा कि हाँ यार एस्पिरेंट ने the process of government book लिखी है, हाँ मुझे भी याद आया ये बेंटले की है। तो बार बार चीजें रिपीट होने से क्या होता है, हमारे माइंड में वो बहुत लंबे टाइम तक रह जाती हैं, ठीक है। तो जरूर ऐसा करें, बहुत बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं। ओके एवरीवन, आपने क्वेश्चन देखा होगा, imperialism is the highest stage of capitalism किसकी बुक है? लेनिन की, है ना, लेनिन की हो जाएगी। अच्छा, परमानेंट रेवोल्यूशन किसने दिया था? लियोन ट्रॉट्स्की नजर आ रहे हैं, बिल्कुल। अच्छा, कंटिन्यूअस रेवोल्यूशन किसने दिया है बताओ? मैं देखती हूँ इसका आंसर कौन बताएगा, तब तक मैं बाकी ऑप्शंस बता रही हूँ। कंटिन्यू रेवोल्यूशन किसने दिया है, जल्दी से देखते हैं कौन चैट बॉक्स में लिखेगा, उसके लिए क्लैपिंग करूंगी फटाफट। रेवोल्यूशन फ्रॉम अबव, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप इसको पहली बार देख रहे हो जरूर लिख लेना अपने कॉपी में। ये पेपर जितना इजी है उतना ही बहुत अच्छा है, मतलब इसके अंदर ना काफी पॉइंट्स ऐसे हैं जो आप लोगों को लिखने चाहिए, जैसे रेवोल्यूशन फ्रॉम अबव, अगर इसकी बात अगर आपके मन में आए कि मैम करता कौन है, कौन करता है रेवोल्यूशन फ्रॉम अबव, है ना, तो यहाँ पे कौन करता है रेवोल्यूशन फ्रॉम अबव की बात? हाँ, जो लेनिन के बाद आए थे, यानी स्टालिन, है ना। Ideological and repressive state apparatus की बात किसने की थी? लुइस ऑल्थोजर ने। लुइस ऑल्थोजर कौन है? जो स्ट्रक्चरल मार्क्सिज्म को देते हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड एस्पिरेंट शोभी, प्रेमराज, आप लोगों के लिए क्लैपिंग, क्योंकि हमारे बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, माओ जेडोंग। अगर बात आती है कंटिन्यू रेवोल्यूशन की, तो कंटिन्यू रेवोल्यूशन का जो कॉन्सेप्ट दिया था वो दिया था हमारे माओ जेडोंग ने। किसने दिया था? माओ जेडोंग ने। नाइस, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा मैग्ना कार्टा। मैग्ना कार्टा क्या था? मैग्ना कार्टा, मैग्ना कार्टा एक एग्रीमेंट था 1689 का, एक एग्रीमेंट था 1215 का। आप ऐसे ही समझ जाओगे मैग्ना कार्टा क्या था। देखो फटाफट से, वन मिनट वेट, ये वाला क्वेश्चन जल्दी से देखो, question number 86। Magna Carta was, Magna Carta क्या है भाई? मैग्ना कार्टा है 1215 का वो एग्रीमेंट जिसमें किंग और उसके बैरन्स गारंटीड देते हैं सर्टेन प्रोटेक्शंस फॉर सब्जेक्ट, है ना, तो वो था मैग्ना कार्टा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 87। चलो क्वेश्चन नंबर 87 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 87 मेनली कहता है कि कौन सा टाइप ऑफ राइट डिस्क्राइब करता है फर्स्ट जनरेशन राइट की। फर्स्ट जनरेशन, यही NTA UGC NET के उसमें ये पेपर में क्वेश्चन था बच्चों, यहीं से ही, ठीक है। तो फर्स्ट जनरेशन राइट, जैसे हम first generation right, second generation right, third generation rights ऐसे देखते हैं, तो फर्स्ट जनरेशन राइट्स में जो आपका राइट आएगा वो आएगा सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स।
है ना? जो थ्री जनरेशंस थी वो किसने दी थी बताओ, किसने दी थी three generations of rights? Very good, three generations of human rights किसने दी थी, जल्दी से बताइए। नाइस, कार्ल बसाक, है ना, कार्ल बसाक देते हैं। फर्स्ट जनरेशन राइट में सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स आता है, सेकंड जनरेशन राइट में economic, social and cultural right आता है, economic, social and cultural rights ये सेकंड जनरेशन में आएगा। और थर्ड जनरेशन में हमारा आएगा right of collective level, right of collective level ये बेसिकली आपका थर्ड में आता है, यानी राइट्स ऑफ कलेक्टिव लेवल ये हमारा थर्ड में आता है, ठीक है। तो ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया और ये थर्ड हो गया, है ना। तो थ्री जनरेशंस, हाँ कार्ल बसाक, बहुत बढ़िया, ठीक है। Three generations of human rights जो दिए थे वो कार्ल बसाक ने दिए थे, ये ध्यान रखना। नेक्स्ट है कि, अ, क्वेश्चन नंबर 88, क्वेश्चन नंबर 88 बेसिकली कहता है कि जो नेचुरल राइट्स थे लॉक के, तो वो कौन से हैं? लाइफ, लिबर्टी, प्रॉपर्टी। अच्छा, लाइफ, लिबर्टी, प्रॉपर्टी में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट लॉक ने जो चुना कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये होता है, बताओ कौन सा? प्लीज अगर क्लास अच्छी लग रही हो तो प्लीज लाइक और लाइक कर देना, ठीक है। और अगर आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, तब आप मैसेज इसमें कर पाओगे, ओके। तो फटाफट से देखो कौन सा था। हाँ वेरी गुड, बहुत बढ़िया। कौन सा हो जाएगा? प्रॉपर्टी। कौन सा हो जाएगा? प्रॉपर्टी। प्रॉपर्टी को सबसे इंपॉर्टेंट बताया था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 89, क्वेश्चन नंबर 89 है gender sensitive lens came from feminist theorist. तो ये जो आइडिया है idea of gender sensitive, gender sensitive lens का विचार किस नारीवादी सिद्धांतकार ने दिया है? जल्दी से बताएँगे क्या होगा राइट आंसर। टिकनर ने दिया था, इनलो ने दिया था, पीटरसन एंड रुनियान ने दिया था, या फिर नन ऑफ द अबव। तो आंसर हो जाएगा पीटरसन एंड रुनियान, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 90 है जेनोसाइड। ये जो जेनोसाइड है ये टर्म किसने कॉइन किया? जेनोसाइड का मतलब समझते हो, बड़े लेवल पे हत्याएँ, बड़े लेवल पे नरसंहार करना। ये टर्म कॉइन्ड किसने की है? इस टर्म को देने वाले थिंकर का नाम क्या है? तो याद रखना Raphael Lemkin. Raphael Lemkin coined the term genocide. Okay.
बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 91 जो है वो कहता है इंटीमेट एनिमी किसने लिखी, बताओ। ये जो इंटीमेट एनिमी है बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन बड़ा जबरदस्त है। इसको लिखा है आशीष नंदी ने। किसने लिखा है? आशीष नंदी ने। जो इंटीमेट एनिमी जो ये टर्म है इसको लिखा है आशीष नंदी ने, याद रखिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर 92 कहता है कि first Indian governor general of independent India कौन थे? बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर इज हमारा राजगोपालाचारी, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी हमारे फर्स्ट इंडियन गवर्नर जनरल थे इंडियन इंडिपेंडेंस के। फिर कांग्रेस सिस्टम टर्म किसने दी? भाई ये क्वेश्चन बड़ा इजी है, रजनी कोठारी कांग्रेस सिस्टम, जहाँ देखो रजनी कोठारी को ढूंढना शुरू कर दो, ठीक है। 94 क्वेश्चन कहता है कि फर्स्ट किसने judicial decision basic structure doctrine was first given, तो किसमें दिया गया था? बेसिक स्ट्रक्चर जो डॉक्ट्रीन को पहली बार किसमें बताया गया था? तो ये बताया गया था केशवानंद भारती केस। केशवानंद भारती केस कब का है बताओ? केशवानंद भारती केस कब का हो जाएगा बच्चों? 3:30 क्लास रहती है हमारी मंडे ट्यूसडे सैटरडे, ओके। तो आप लोग जो है इन 3 दिन जरूर क्लास लेने आओ और लाइव क्लास लो और काफी चीजें देखो मैं आपको प्रैक्टिस ही ज्यादा से ज्यादा करवाऊँगी, ठीक है। तो यहाँ पे प्रैक्टिस, आप प्रैक्टिस के लिए आप लोग आ सकते हो। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी गुड, 1973। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड डेमोक्रेटिक अपसर्ज, ये मैंने कल ही बच्चों को कराया है। टोटल 3 डेमोक्रेटिक अपसर्जेस दी थी, टोटल 3 डेमोक्रेटिक अपसर्जेस दी थी, आपको पता होगा तो किसने दी थी 3 डेमोक्रेटिक अपसर्जेस, याद है? हाँ, यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? Yogendra Yadav. Yogendra Yadav is the correct answer, क्योंकि हमें पता है जो योगेंद्र यादव हैं वो मेनली डेमोक्रेटिक अपसर्जेस को देते हैं। देखती हूँ मैं अगर यहाँ पे लिखा हुआ होगा तो आपको दिखाती हूँ, ये रहा, ठीक है, इंपॉर्टेंट। देखो मैंने ये कल ही कराया था, मैं एक्चुअली ना इसको सेव कर लेती हूँ। तो ये देखो democratic upsurges in democratic politics in India is given by Yogendra Yadav. तो फर्स्ट डेमोक्रेटिक अपसर्ज शुरू हुई थी 1950 से और चली थी 1970s तक। तो फर्स्ट डेमोक्रेटिक अपसर्ज जो थी वो किस पर बेस्ड थी? एडल्ट इंडियन वोटर्स के पार्टिसिपेशन पर बेस्ड थी डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स में, चाहे वो नेशनल लेवल हो चाहे वो स्टेट लेवल हो। तो यहाँ पे क्या होगा, एडल्ट इंडियन वोटर्स पार्टिसिपेट करेंगे डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स में। तो ये थी आपकी फर्स्ट डेमोक्रेटिक अपसर्ज, ठीक है। सेकंड डेमोक्रेटिक अपसर्ज अगर आप देखोगे ये थी नाइनटीन एटीज के ड्यूरिंग चली। इसमें बात होती है पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट की। पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट किसका? एससी एसटी ओबीसी का। पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट किसका? एससी एसटी ओबीसी का। फिर थर्ड डेमोक्रेटिक अपसर्ज जो आई थी वो थी कॉम्पिटिटिव इलेक्ट्रल मार्केट। तो कॉम्पिटिटिव इलेक्ट्रल मार्केट जो that is a founded more on survival of.
ablest than the greatest, ठीक है। तो कॉम्पिटिटिव इलेक्टोरल मार्केट की बात थर्ड डेमोक्रेटिक अपसर्ज में की गई थी, तो ये याद रखना। तो इसको देने वाले थिंकर का नाम क्या हो जाएगा? योगेंद्र यादव। क्वेश्चन नंबर 96, बहुत बढ़िया एवरीवन। क्वेश्चन नंबर 96, यहाँ पे अगर आप देखेंगे, अभी मैं कोशिश करूँगी, एक्चुअली अभी थोड़ा सा ना टाइम हल्का सा वैसा चल रहा है बच्चों, ठीक है, मैं आप लोगों को डेली का भी मैं कर दूँगी, ठीक है। अभी जो तीन दिन चल रही है ना क्लासेस, तो तीन दिन आप पक्का कोशिश करना कि डेली क्लास, मतलब तभी तीनों दिन क्लास में आना है। किसने थ्योरी ऑफ प्रिंसिपल डिस्टेंस का आइडिया दिया है इन मॉडल ऑफ सेक्युलरिज्म? बताओ, डिस्टेंस प्रिंसिपल किसने दिया था? डिस्टेंस प्रिंसिपल का आइडिया जो दिया था वो किसने दिया था? राजीव भार्गवा ने। किसने दिया था? राजीव भार्गवा ने। अच्छा, ये जो थ्योरी ऑफ प्रिंसिपल डिस्टेंस है, कोई, जैसे इसमें बताएगा कोई बच्चा इसमें वो क्या बताते हैं? Rajiv Bhargava theory of principal principal distance में क्या बताते हैं? Very good. Theory of principal distance जो है इसको प्रपोज किया था राजीव भार्गवा ने। अब मैं इसको समझा रही हूँ, थोड़ा ध्यान देना, ठीक है। इसमें वो बताते हैं कि देखो, अगर हम बात करें एक सेक्युलर स्टेट की, उन्होंने इसके अंदर एक सेक्युलर स्टेट यानी धर्मनिरपेक्ष राज्य की बात की, तो धर्मनिरपेक्ष राज्य जो होगा वो मेंटेन करेगा ना किसको? स्टेंस को, मतलब रिलीजियस ग्रुप्स जो होंगे उसमें वो किसी को भी ऐसा ना करे कि हाँ किसी को वो बहुत ज्यादा प्रेम कर रहा है और किसी को वो बिल्कुल ही, उसके लिए तो सब इक्वल होने चाहिए ना, सब इक्वल होने चाहिए। इसका मतलब state neither favour not discriminate against any particular religion, समझ रहे हो? वो पर्टिकुलर ऐसा नहीं करेगा कि वो किसी को बहुत ज्यादा लगाव कर रहा है, किसी को बिल्कुल भी नहीं कर रहा है, तो उससे क्या होगा, जिसको वो लगाव कर रहा है तो उस दूसरे वाले जो है वो तो अपने आप को नेग्लेक्ट मानेंगे, वो सोचेंगे कि डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, है ना। तो ये जो था कॉन्सेप्ट एम्फेसाइज करता है इंपॉर्टेंस ऑफ न्यूट्रलिटी पर, कि हमें क्या रहना है, तटस्थ रहना है। स्टेट का अपना कोई रिलीजन नहीं है, all religion are the equal for the state, that is the principle of distance. Distance maintain करके रखो, ठीक है। सेक्यू जो हमारे सारे रिलीजन है, तो अगर बहुत सारे रिलीजन है तो वो सब इक्वल है, उनसे जो डिस्टेंस है वो इक्वल करके रखना है, क्योंकि सब बराबर है रिलीजन हमारे लिए। तो ये कॉन्सेप्ट दिया था राजीव भार्गवा ने। बोलो क्लियर? क्लियर है? जल्दी से बताएँगे।
Okay everyone, KC Wheare describe करते हैं इंडिया को एज अ कासी फेडरल, को फेडरल नहीं, कासी फेडरल, ठीक है। फिर ये क्वेश्चन है, in which case Supreme Court of India held the preamble is not a part of the Indian Constitution. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कौन से केस में, ये मैं आप लोगों का इसका आंसर देखूंगी फटाफट से, कौन कौन बच्चे इसका राइट आंसर देंगे? वेरी गुड, यस। आप लोग अगर ऐप पे बोलोगे ना तो ऐप पे मैं कोशिश कर सकती हूँ, Jaidev Classes for JRF वाला जो हमारा ऐप है ना उस पे, जिस दिन जिस दिन यूट्यूब पर नहीं होगी उस दिन हम वहां ले सकते हैं, लेकिन नाइट में होगी वहां क्लास, ठीक है। Very good everyone. Berubari case, Berubari union case जो था उसमें बेसिकली यही बोला गया preamble is not a part of Indian Constitution, इसीलिए उसमें चेंज नहीं कर सकता कोर्ट, मतलब, अ, पार्लियामेंट, कोर्ट ने ये बोला था, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। बेरूबारी फिर किस कौन से वाले केस में दोबारा कह दिया था कि preamble is a preamble is a part of Indian Constitution, Kesavananda. और एक एल आई सी वाला पार्ट, एल आई सी वाला केस है ना, उसमें इंट्रिंसिक वर्ड का यूज किया गया था कि preamble is the intrinsic part of the Indian Constitution. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99। जो क्वेश्चन नंबर 99 है वो कहता है कि जो इनमें से कौन सा रिट चैलेंज करता है लीगलिटी ऑफ प्रिजनर डिटेंशन को, कौन सा रिट कैदी की हिरासत की वैधता को चुनौती दे सकता है? तो यहाँ पे कौन सा दे सकता है भाई, एक ही है, आपको पता ही है, मैंने आपको याद करवाया ना, H M P C Q. Hindi वाले बच्चे कैसे याद रखेंगे? ब प प्रा उ आ, ऐसे याद रखना है, ब प प्रा उ आ, ऐसे याद रखोगे। तो यहाँ पे क्या है, हैबियस कॉर्पस जो है वो मेनली आप लोगों के legality of prison, prisoner detention से रिलेटेड है। तो हैबियस कॉर्पस का मतलब होता है to have a body, mandamus का मतलब we command, prohibition का मतलब टू फॉरबिड, सर्टोरी का मतलब to be informed, and quo warranto is related to by what authority. Okay, अच्छा, बंदी प्रत्यक्षीकरण शरीर का होना, परमादेश मतलब क्या होता है? आदेश देना, प्रतिषेध रोकना या मना करना, उत्प्रेक्षण मतलब उत्प्रेक्षण सूचित करना, और अधिकार प्रच्छा किस अधिकार से आप ऐसा कर रहे हो, किस अधिकार से कर रहे हो, किसने आपको ये अधिकार दिया है? तो ये हो जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर 99, जिसका आंसर है option number A. Question number 100 कहता है कि कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है जहां पे प्रोविजन किया गया है कि 33% रिजर्वेशन होगा विमेन को in Lok Sabha and state assemblies. तो आप सभी को पता ही है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 106 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है ये हमारा। अभी आप सभी को पता होगा अभी न्यू अमेंडमेंट हुए हैं, है ना। मैंने देखो ऐड किया हुआ है हमारे इसमें, मैं आपको नोट्स दिखाती हूँ, तो उसमें आप देखो ये जो अमेंडमेंट्स हुए हैं ना, ये देखिए हुआ ओपन, यस। तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है ये वाला आप देख सकते हैं 106, 106 अमेंडमेंट ये कब हुआ है? ये हुआ है 28 सितंबर 2023, 106वां जो अमेंडमेंट है। तो इसमें क्या किया गया, इसमें आर्टिकल 239 का ए ए अमेंड हुआ, इसमें 330 के ए को इंसर्ट किया, 332 के ए को, 334 के ए को इंसर्ट किया, और ये रिजर्व करता है 1/3 सीट्स ऑफ, uh, इन द लोकसभा। तो 330 ए का जो आर्टिकल हो जाएगा यानी 1/3 सीट्स रिजर्व इन लोकसभा। स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का आर्टिकल क्या हो जाएगा, 332 का ए, और दिल्ली लेजिस्लेटिव असेंबली का 239 का ए, ए, ठीक है। तो ये कितने साल के लिए रिजर्व करता है, कितने सालों के लिए महिलाओं को आरक्षण मिला है, 15 साल के लिए। कितने साल के लिए, 15 साल। तो ये याद रखना। तो ये बेसिकली 15 वर्ष की अवधि के लिए ये आरक्षण दिया गया है। 15 साल के बाद ये देखते हैं दोबारा बढ़ाया जाए या नहीं बढ़ाया जाए, वो आगे पता लगेगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, 28 सितंबर 2023 को हुआ था हमारा ये अमेंडमेंट, और ये था आपका 106 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, ठीक है। चलो, thank you so much everyone, and ये पेपर हमारा हो जाता है फिनिश। कल मैं लेकर आऊंगी, अ, कल नहीं सैटरडे को हम लेकर आएंगे और क्वेश्चंस, ठीक है। आप लोग ज्यादा से ज्यादा लाइक करके जाना एंड शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। Thank you and thanks for watching, bye bye to all, thank you, bye bye. 5 बजे क्लास है, ठीक है, आप लोग आ सकते हैं एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज वाली क्लास में, तो वहां पे आप ये कर सकते हैं। यहाँ से देखिए Jaidev Classes for JRF आप कर लेना, ये रहा हमारा ऐप। तो ये हमारा ऐप है, यहाँ पे आप लोगों के लिए टू मंथ का, अ, टू मंथ का एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज का रिवीजन जो पूरा है, ठीक है, पूरा जो प्रैक्टिस वहां कराई जा रही है, तो 2 महीने की आपको मिल रहा है 800 का। तो अगर आप लेना चाहते हो ले सकते हो। डेली क्लास होती है 5 टू 6 पी एम डेली, ठीक है। चलो, thank you so much, bye bye to all, thank you and thanks for watching.